अपने मन पसंद सीरियल्स देखने के लिए अल्ट्रा टीवी सीरीज को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलें कुछ वा कुछ नहीं मैं तौछ सामने का उत्में इस चीज का ख्याल ली इस अधर्या बदा ने मुझे बताया कि आप मेरे दस प्रक्राइब करना चाहते हैं जी लेकिन मेरी एक शर्त है इसपर जब आब इसे कहिए कि मुझे इसकी हर शाल्थ मंगे एए डीजै इस पर साइन किया यह अन्य टाइम चेक कर लेजिए यह आदमी नकली यह हारिस भाहिजन के सिल्मेशन महीं इसे दगन कमीने जूटे मैं तो तुझे देखते ही पहचानगा कि तू कितना घट्याद से तमीर सबात के कि कि तमीज से बात कि अगर मैं बत्तमीजी पर उतराया ना तो आपको बहुत महेंगा पड़े कि तुमने बड़े कॉंफिडेंस के साथ अपने आपको फारिस होने का दावा का था ना फैसला हो चुका है तुम घलत हो अगर तुम सही होते तो तुम्हारे साइन फारिस के साइन के साथ मैच यह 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 अपने आपको मेरा छोटा भाई कहता है और यह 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 खुद को मेरे बड़े अभू कहते हैं वेरी सॉरी डूसे कि यह लोग यह नहीं जानते कि यह मेरा पुराना साइन जो मैंने जानबूश करें लोगों को आजमाने के लिए किया अब तुम सूरी मत बनाओ अपना जूत को सच बनाने के लिए इसा जह रहा है मेरे सही साइन मेरे कॉलेज के डॉक्यूमेंट पर यह ने मैने बाद में बदल दिया था अब यह यह वांट तो मैं अपनी नई साइन भी कर सकता हूं चैना आफ अब पेपर पीज़ पीज़ हाँ, कीज़े एपर दिखा दिखा दिजे इन लोगों को अब बताइए जोरी सब आप को कि शक है अरे अगर अनके पास जवाब होता तो इस तरह खामोश क्यों रहते हैं अब ये शर्थ हार चुके हैं और शर्थ के मताबिक इन्हें इस घर को फोड़ कर चाना साइन तो कोई भी कर सकता है इससे ये फैसला नहीं हो सकता देगा अपने अब ये खुद अपने बात से पलट रहें सबसे बड़ा इंतहान आपने मेरा लिया और अब जब मैं काम्याब हो गया तो ये लोग कोई दूसरी चाल सोच रहें मुझे दोगेवाजी की बाते नहीं आते हैं मुझे अभी विश्चा है इसबरसाब प्लीज इस इनाफ अब इन्हें समझा दीजे कि अगर इन लोगों ने मुझे परिशान करने की कोचिश की तो मैं इन लोगों पर में टॉचर काक्ष चेस करते हैं और मीरष पर इनली आप लिए शाजिक अब आप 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 बाच जाए इतना असान नहीं है इस वक्टर साथ वासाब वाँ, आपने तो कमाल कर दिया, ऐसी एक्टिंग की, ऐसी एक्टिंग की, कि मुझे एचा अलग रहा था, जैसे कुछ मैं फिल्म देख रहा हूँ. मान गया ना बिड़ा? अने साब मही नहीं माना, सब के सब देखते रह गए और आपने वासे मान ली? अरो ये तो शुरुआत है प्यारे, अभी तो बहुत सारी बाजिया मार गए है, आप सबसे मुश्किल काम गिया था, जो आपने बड़ी आसानी सा कर ली, बस सब के सब देखते रहेगे, सब की बोलती ही बन होगी, तहासा को चौदे साब तो तो तेखते रहेगे, इससे मैंन कि चौदरी की अगली चाल गया है, इसना कुस तो सोचे रहोंगे साब, सोचने दे, सोचने दे उसको, उसकी हर चाल करमा उसे मूँ तोड़ चबाब तूँगा, अब मुझे पूरा यकीन हो गया, आप सबान अल्ला, तुम असका बहुत मारता है, तिर में बहुत बड़ा कीड़ा है, तोड़ा नहीं बहुत, वैसे मुझा आगया, जोदरी की रात की नील हराम हो गया, अब देख रहा हूं, बैठना चुप-चुप, आप एक बात पुछू, तईसे जाग दोगे, पूच, आप गुस्सा तो नहीं होंगे, अब डिपन करता है, तेरा सवाल क्या ह ताब वो आप असली हो या नकली? असली बड़ा अबू, क्या मैं इस समझ लो क्या हम हमत हार गाया है? नहीं था, मैंने ऐसा तो नहीं था बड़ा अबू, हमने यह सुचा था के, साइन मैच करने के नाम से भाग जाएगा लेकिन मैंने बहुत सोचने समझने के बाद यह रास्ता नहीं था लेकिन नुक्सान तो हमारा हुआ ना और सबसे खलत बात यह हुए के इंस्पेक्टर में उसे खारस मान देए अब इस्पेक्टर उसी का साथ देगा ऐसा गुछ नहीं है तल उन्हें कोई ऐसा सबूत मिल जाए जो हमारे खलाफ है तो क्या वह से मान लेंगे बड़ेबू आपको कह रखते हैं मुझे लगता है कि वह खारस है यह तुम क्या कह रहता है यहां बड़ेज़ उसने जो बात पता की है कहीं उसमें थाइन भी तो नहीं डेख लिया लेकिन भाईजान के कॉलेज के सिगनेटर वाली बात उसे कैसे पता चाहिए वो तो सिफ हाई जानते थे और हम लोग तो जिस मकसद से आया है उसे हासल करना पर इसकेल नहीं हुआ है हमारी कितनी प्रॉपर्टी है कितनी ज्यादाद है यह शायद हमें भी नहीं मार लेकिन मुझे यकीन है यूसे अच्छी तरह से पता होगा बड़ अबू ऐसा लगता है हमारे फैमली के बारे में पोर रिसर्च करके है इसा लगता है कि यह एक जर्नलिस्ट है कुछ नहीं हो तुम इतना मत कर रहा हो मेरा दिमाग कामी नहीं कर रहा है यह बहुत बड़ी साजिश है जिस पर से पढ़ना उठाना है ताहा आज आपके परस्नालिटी में कुछ चेंज लग रहा है मुझे नहीं लगता वही बाते ऐसी होती है जो बताने पर ही पता चलती है ठीक अधा फर्माईए क्या चेंज लगरी है हमारी परस्नालिटी में आपको बता दू मत काम क्यों नहीं बोलूँगी जरूर बोलूँगी और तुम अपने दिल पर हाथ रख लो क्योंकि हो सकता है कि तुम्हें बहुत जोर का जटका लगे अच्छा प्लीज तो काम लो तच ये है तहा कि तुम तुम बूड़े हो चुके हो क्या और नहीं तो क्या वरना इस तरह बूड़ों की तरह बहेव क्यों कर रहे हो तो ये तुमने वागए मुले जटका दिया है मैं आइने में अपनी शकल देखने तो कोई जरूरत नहीं है आइना देखने की मैं तुम्हें बताती हूँ कि तुम्हें पहले वले स्वीट तहा बने के लिए क्या करना होगा बता बस मुझसे प्यारी प्यारी बाते करनी होंगी वो यंग तहा बन जाओ आए जो आए जोवी बी सीरियोस मैं इस्टर्ब कॉम्हान तहा बोड़ी देर के लिए भूल जाओ ना ये सब कुछ क्या से मेरी आंखों में टोप जाओ छोटी क्या डर लगता क्यों वो स्ट्यूबिड इंसान हमें धोके पे धोका दिये जा रहा है और हम हाथ पे हाथ रखके बैठे हमें तहा मेरे दिमाग में एक हयाल आया है वोट हो सकता है कि वो सच मुझ सच मुझ हारस हो एक्जाटली मैं भी वड़ाब उसे यही कह रहा था लेकिन उमानने को तयार नहीं तहाँ हम सिर्फी कैस कर रहे हैं हाँ जूबी लेकिन उस थौट को हम तुनना ने चाहते हैं जूबी एक पार उसके सच होने का सुबूत मिल जाए क्योंकि हम जाला दिन तक एक स्टेंजर को अपने खर में नहीं रह सकते जूबी कुछ सोचो कुछ करना पड़ेगा थारस की हकीकत तो सिर्फ मैं ही साबित कर सकती हूँ हाई तुम एकनी राद गये यह मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती यह वक्त है किसी से मिलने का और तुमारा यूही मेरे कमरे में आना कोई वजह नहीं बनती है तुमसे मिलने के लिए मैं वक्त की महताज तो महीं है गभुआ और अब चली जाओंगी एसी भी के जिल्डी सिर्फफिये जानना चाहती हूं कि कहीं तुम उझे भूल तो नहीं कहां कुछ नहीं भूला मैं पुछन ही भूला तुम्हारा चूट मारा फ्रेम नहीं मक्कारी तब याद है मुझे जिब सब याद है तो इस तरह अंजानों की तरह बात क्यों कर रहे हैं? मैं अंजान ही अच्छा हूं हूं। तमस्कम जान बूच कर ठोका तो नहीं खाना पड़ेगा। मैं तुम्हें खुब अच्छी तरह चाहता हूं। तुमने मेरे साथ प्यार का छूटा नातक तुम मेरे साथ शादी करना चाहिए। लेकिन उसके पीछे तुम्हारा एक ही मकसद था। इस खांदान की चाइदाद पर कब्जा करना। लेकिन अफसोस तुम्हारा मकसद कामयाब नहीं हो तो लेकिन तुम्हे मेरे छोटे भाई तहा को अपने प्यार के जाल में फास तुम्हारा है। मैंने तहा को नहीं भसाया है। वो मुझसे प्यार करता है और उसी में मुझसे शादी करनी की पातकी थी। देखो जूबी, जितना मैं तुम्हे जानता हूँ ना, उतना शायद तुम भी अपने आपको नहीं जाना। मैं सुर्फ खामोश हूँ अपने छोटे भाई और इस घर की इज़्जत की खामोश हूँ। तुम यहां क्यों आई हो, यह मैं अच्छी तरह पाता हूँ। महारा शैतानी दिमाग तुम्हे यहां खीच करता हूँ। तुम सिर्फ यह जानने की कोशिश कर रही हो, कि मैं असली हारिस हूँ यह नहीं। एसी कोई बात नहीं है और मैं बदल चुकी हूँ। लग्टा तो नहीं है। मैं तुम्हारी सोच को बदल नहीं सकती हूँ। और नहीं तुम्हारे शक का कोई इलाज है। मैं तु सिर्फ इतना कहने आई थी, कि मैं आज भी तुमसे बस। बस रुकी बस। इसके आगे एक लफ नहीं है। तुकि इसके आगे कुछ भी सुना मेरे लिए गुनाह होगा। तुम मेरे छोटे भाई की पीपी हो। लेकिन आज तुमने सारी हदे पागा। तुम मेरे नजरों में और भी गिर्फ तुम औरत कहलाने के लायक नहीं। रूपी, आप बाउनिग इससे पहले के मैं अपने होश खो बैठू। चले जाए आए। रूपी आइससे गेराओ। मैंसे नहीं मानोगी। मैंसे नहीं मानोगी। कुम दूए। कम दूए, कौम दूए। ये देखिये। ये है चौदरी खांदान की बहु। ओ, तो तुम्हे इतनी बत्तमीजी पर उतर है। और वो भी चौदरी खांदान की बहु पर। अवाज धीमी कीजिए। और अपनी इस ग्रेट बहु से पूछिए। कि याद ही राद गये मेरे याने एक पराय मर्द के कमरे में क्यों आई थी। क्या कर रही थी वहां पर। क्या आने की वजय तो कमाल की है। शादी शुदा होने के बावजूद ये मैडम मुझसे प्यार का इजहार कर रही है। और चौदरी शाद आप इतनी शान से इस गंदे ख्याल की लड़की को अपनी बहु कह रहे हैं। दूसरों पर उंगली उठाने से पहले अपने आफ से ये पूछो कि तुम क्या है। दौलत के लिए तुमने हमारे रिष्टों और जज़वातों को मजाग बना कर दख्या।